आम आदमी पार्टी का राजनीतिक चरित्र ये रहा है कि वो हमेशा ड्रामेबाजी और नौटंकी इस प्रकार की राजनीति तो करते ही हैं, परंतु जिस तरीके से कोर्ट के पावन फ्लोर को भी अपनी राजनीतिक ड्रामा और अपने राजनीतिक नौटंकी का एक अड्डा बनाने का प्रयास किया गया, यह आज पूरे देश ने देखा है। जिस प्रकार से वहां पर जुडिशरी पर दबाव डालने का प्रयास किया गया और जिस प्रकार से अनर्गल हिट एंड रन आरोप लगाए गए, और ये सारे आरोप तथाकथित जो बड़े खुलासे वो करने वाले थे, ये वही घिसी-पिटी बातें, ये वही पुरानी बातें, उसी को एक प्रकार से रिपीट किया गया, परंतु राजनीति का अखाड़ा बनाकर कोर्ट को। इस प्रकार से भी कहा जा सकता है कि ये जो कोर्ट में हुआ वो, क्योंकि उनको यही फ्रेज समझ में आएगा, old wine in new bottle प्रस्तुत करने का काम था।
सुनीता भाभी, सोचने वाली बात है। आपने कहा था कि Arvind Kejriwal भाई साहब कुछ बहुत बड़ा धमाकेदार बयान देंगे, लेकिन ना तो चूहा मिला ना चूहिया, कुछ भी समझ में नहीं आया। क्या Kejriwal जी कंफ्यूज्ड हैं या हम सबको कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं? क्योंकि सवाल तो यहाँ पे रिश्वतखोरी का है ना, पूरे शराब घोटाले का है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स का नहीं है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स तो खरीदे जाते हैं एक चेक देकर, बैंक के अंदर जाकर। ये तो छुप छुपाकर कैश के जरिए हवाला ऑपरेशंस के तहत ये तो पैसा दिया जाता है एक तरह से ब्लैक मनी के तौर पर, रिश्वतखोरी के तौर पर। और रिश्वतखोरी क्यों की गई इस मामले में? क्योंकि इसमें मुनाफाखोरी करने दी गई प्राइवेट वेंडर्स को, प्राइवेट लॉबी को। समीर महेंद्रू बने इंडो स्पिरिट्स के जो थे होलसेलर, और बाकी जो रिटेल की कंपनी है साउथ ग्रुप, वो बनी रिटेलर्स। और रिटेलर्स के तो इसमें दस गुना से ज्यादा मुनाफा उनको मिला। जबकि जो सरकार है जिसका राजस्व यानी कि स्टेट रेवेन्यू जो दिल्ली लोगों को मिलना चाहिए था, जिसका फायदा उनको उसके हाथ तो कुछ भी नहीं आया। तो जो राजस्व इसके तहत मिलता भी था वो भी खत्म हो गया, और बल्कि बहुत ही कम हो गया। और इसमें माना जा रहा है कि करीब दो हजार करोड़ के लगभग राजस्व यानी कि रेवेन्यू एक्साइज जो मिल सकता था दिल्ली सरकार को, जिसका फायदा दिल्ली वासियों को होता, वो उनको मिल नहीं पाया। तो ये बात Arvind Kejriwal ji please explain कर दें कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स और रिश्वतखोरी में जो फर्क है और क्यों वो रिश्वतखोरी के केस में पाए गए हैं। दूसरी और जरूरी चीज, सिर्फ पूरा जो मामला है ये शरत रेड्डी के बयान पर सिर्फ आधारित नहीं है, बहुत सारी अनियमितताएं हैं जिसको लेकर सरकार ने जब इसको फ्लैग किया, जो चीफ सेक्रेटरी थे और कांग्रेस पार्टी के भी इसमें बहुत से लोग थे जिन्होंने इसको फ्लैग किया, यानी कि इस पर ध्यान वो लेकर आए और तभी मामला आगे बढ़ा। तो इसका लेना देना शरत रेड्डी से या किसी इलेक्टोरल बॉन्ड से नहीं है, वो सब पोस्ट फैक्टो है।
मैं पहले की बात आपसे पूछना चाह रही हूं, मुझे लगता है ये सवाल आप जरूर उन तक पहुंचाएंगी और उनसे कहेंगी जो बुनियादी सवाल हैं, विजय नायर क्यों गए समीर महेंद्रू के पास, क्यों साउथ लॉबी इधर आई, क्यों होलसेलर्स का इतना मुनाफा हुआ, क्यों रिटेलर्स का तो जबरदस्त मतलब मुनाफा हुआ, जो कमीशन मिलती थी होलसेलर्स को वो छह से बारह फीसदी हो गई, जो मिलता था प्रॉफिट रिटेलर्स को वो दस गुना ज्यादा हो गया, हर एक बोतल पर जो तीस रुपए मिलते थे वो तीन सौ से भी ज्यादा हो गए। तो ये बहुत बुनियादी सवाल हैं और इनका ताल्लुक किसी एक शख्स से और किसी एक इलेक्टोरल बॉन्ड से नहीं है।
अगर आप में रत्ती भर नैतिकता बची है तो आप इस्तीफा इसलिए भी दीजिए, जो डेढ़ करोड़ दिल्ली की जनता है उसकी जिम्मेदारी चुनी हुई सरकार के मुख्यमंत्री की होती है और जेल में रहकर आपको नियमों का पालन करना है। त्वरित आप कोई आदेश नहीं दे सकते हैं, आप कोई बैठक नहीं कर सकते हैं, तो फिर आप जनता की सेवा कैसे करेंगे? दूसरी बात जो बड़ी अहम है, Arvind Kejriwal सबको ठगते हैं। उन्होंने जो जो बात अभी तक कही है सार्वजनिक जीवन में उसका विपरीत किया है।